Welcome to exam Sahpathi. आज के इस डेली घटना चक्र के समसामयिक सार की क्लास में हम लोग एक से लेकर के आपके 15 जुलाई तक के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs का revision करेंगे। ठीक है, अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम पे, Instagram पे और Facebook पे हमें Follow कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे July 2022 की महत्वपूर्ण नियुक्तियों के बारे में, यानी कि July में एक से पंद्रह तक जो महत्वपूर्ण नियुक्तियाँ हुई हैं उनको देखेंगे। तो gas authority of India limited यानी कि गेल का जो है चेयरमैन और प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किए नियुक्त किए गए हैं आपके संदीप कुमार गुप्ता। ठीक है, ये गेल के जो है वर्तमान में आपके प्रबंध निदेशक और चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। July 2022 में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के अध्यक्ष का पदभार किसने संभाला है? तो एफ जो है इसका मुख्यालय कहाँ पे है? पेरिस में है, ठीक है ना। और फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के जो वर्तमान में अध्यक्ष बनाए गए हैं वो हैं आपके टी राजा कुमार, और ये इनका संबंध किस देश से है? तो ये सिंगापुर के हैं। ओके, भारत के वर्तमान में महान्यायवादी कौन है जिनका कार्यकाल तीन महीने के लिए बढ़ा दिया गया है? तो पहले से ही आपके महान्यायवादी कौन थे? ये के के वेणुगोपाल थे, और अब July से जो है इनका तीन महीने के लिए और कार्यकाल आगे बढ़ा दिया गया है। ठीक है, महान्यायवादी और महान्यायवादी संविधान के किस अनुच्छेद में इसका वर्णन है आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। दक्षिणी सूडान में यूएन मिशन का नया सैनिक कमांडर किसे नियुक्त किया गया है? तो दक्षिणी जो है सूडान में आपके संयुक्त राष्ट्र का जो मिशन चल रहा है उसमें सैनिक कमांडर किसे बनाया गया है? वो बनाया गया है मोहन सुब्रमण्यम को। और ये भी आपका याद रखना आप कि भारत से सबसे ज़्यादा जो है सैनिक जो है यूएन के मिशन में शामिल हैं। ओके, जी ट्वेंटी के लिए पीयूष गोयल के स्थान पर भारत के नए शेरपा जो है किसे बनाया गया? तो जो, जो आपकी जी ट्वेंटी की बैठक होने वाली है 2023 में, ठीक है, इंडिया में होगी। इसमें जो है पहले पीयूष गोयल को शेरपा बनाया गया था, अब जो नए शेरपा बनाए गए हैं वो हैं आपके अमिताभ कांत। अमिताभ कांत पहले आपके नीति आयोग के सीईओ थे, अब इन्होंने जो है वहाँ से इनका कार्यकाल समाप्त हो गया, ठीक है ना। अब आपके परमेश्वरन अय्यर जो हैं वो नीति आयोग के वर्तमान में सीईओ हैं। हाल ही में वर्ष 2022-23 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ यानी कि कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज़ का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये नामित किया गया है आपके आर दिनेश को। ठीक है, तो 2022-23 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के जो आपके अध्यक्ष हैं वो हैं आर दिनेश। 6 जुलाई 2022 को रामनाथ कोविंद ने किन चार लोगों को राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है? तो अभी जो है आपको पता है कि राज्यसभा में मनोनीत कौन करता है सदस्यों को, तो वो मनोनीत करता है आपका राष्ट्रपति करता है। और कितने सदस्यों को मनोनीत करता है ये आप लोग कमेंट करके बताना। अभी हाल ही में चार सदस्यों को मनोनीत किया गया है, तो ये किया गया है पीटी उषा को, जो कि क्या है, एक एथलीट हैं, ठीक है ना। इलैया राजा, इलैया राजा क्या है, ये आपके संगीतकार हैं। वी विजयेंद्र प्रसाद क्या हैं, तो वी विजयेंद्र प्रसाद एक स्क्रिप्ट राइटर हैं। और आपका वीरेंद्र हेगड़े कौन है, तो वीरेंद्र हेगड़े एक समाजवादी समाज सेवी हैं। ओके, तो इन चार लोगों को जो है राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा।
अभी जो है हाल ही में भारत सरकार के दो मंत्रालय के जो है नए मंत्री बनाए गए हैं। तो अल्पसंख्यक कल्याण मंत्रालय के पहले मंत्री थे मुख्तार अब्बास नकवी, ठीक है। अब इनके स्थान पर स्मृति ईरानी जो हैं ये क्या बनी है, अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री बनी हैं। और इस्पात मंत्रालय पहले किसके पास था, तो ये था रामचंद्र प्रसाद सिंह के पास, इन्होंने इस्तीफा दिया। और अब जो है इस्पात मंत्रालय किसके पास है, तो इस्पात मंत्रालय है आपके ज्योतिरादित्य सिंधिया के पास। इनके पास पहले से ही आपका क्या है, उड्डयन मंत्रालय है। और स्मृति ईरानी के पास क्या था, तो बाल विकास और महिला मंत्रालय जो किसके पास था, वो स्मृति ईरानी के पास था। इसके अलावा अब इनके पास अल्पसंख्यक कल्याण मंत्रालय भी है और ज्योतिरादित्य सिंधिया के पास इस्पात मंत्रालय। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट है फर्डिनेंस मार्कोस जूनियर। तो फर्डिनेंस मार्कोस जूनियर क्या है, तो ये जो है आपके सत्रहवें राष्ट्रपति बनाए गए हैं कहाँ के, तो ये फिलीपींस के जो है नए सत्रहवें राष्ट्रपति बनाए गए हैं फर्डिनेंड मार्कोस जूनियर। जुलाई 2022 में कौन इसराइल के चौदहवें प्रधानमंत्री बने हैं, तो अभी जो है नफ्ताली बेनेट के जगह पे कौन बनाए गए, तो ये बनाए गए हैं येर लैपिड, ठीक है। तो ये इसराइल के चौदहवें प्रधानमंत्री बनाए गए हैं। हाल ही में किसे उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है, तो उपचुनाव आयुक्त है, मुख्य चुनाव आयुक्त नहीं है ये। उपचुनाव आयुक्त किसे बनाया गया, तो ये बनाया गया आर के गुप्ता को, अभी जुलाई में इनकी नियुक्ति की गई है। नेक्स्ट हमारा है हाल ही में किसे वाई एस आर कांग्रेस का जीवन पर्यंत अध्यक्ष चुना गया है, तो वाई एस आर कांग्रेस आपका आंध्र प्रदेश की जो है एक राजनीतिक पार्टी है और इसका जो है जीवन पर्यंत अध्यक्ष चुना गया है किससे, तो वाई एस जगन मोहन रेड्डी को, और ये वर्तमान में आंध्र प्रदेश के सी एम भी हैं, यानी कि चीफ मिनिस्टर भी हैं। ओके, तो ये हमारी महत्वपूर्ण नियुक्तियां थीं जो किस महीने की थी, जुलाई एक, एक से पंद्रह जुलाई तक की, ठीक है। अब देखते हैं जुलाई 2022 में जो महत्वपूर्ण पुरस्कार प्रदान किए गए हैं उनको। तो मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब जो है ये प्रदान किया गया किसे, तो ये जीता है सिनी शेट्टी ने, और सिनी शेट्टी कहाँ की हैं, तो ये है कर्नाटक की। तो ये क्या है आपका मिस इंडिया वर्ल्ड जो है, ठीक। और पहले नंबर पे फर्स्ट रनर अप कौन रही, तो दूसरे नंबर पे आप समझ लीजिए फर्स्ट रनर अप रही आपकी रूबल शेखावत, जो कि कहाँ की है, राजस्थान की। और सेकंड रनर अप कौन रही, तो ये रही आपकी सिनाता चौहान, जो कि कहाँ की हैं, तो ये उत्तर प्रदेश की हैं। सिनाता चौहान सेकंड रनर अप रही। सिनी शेट्टी कर्नाटक की हैं और ये जो है इन्होंने मिस इंडिया वर्ल्ड का खिताब जीत लिया है। अगला हमारा है दक्षिण कोरिया में आयोजित मिसेज यूनिवर्स डिवाइन। तो ये आपका मिस यूनिवर्स नहीं है, मिसेज यूनिवर्स है, ठीक है। मिसेज यूनिवर्स डिवाइन 2022 का खिताब किसने जीता, तो ये जीता है पल्लवी सिंह, और ये कानपुर उत्तर प्रदेश की रहने वाली हैं, ठीक है। तो इनका नाम भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, Pallavi Singh Mrs Universe Divine 2022 का खिताब इन्होंने जीता है। और इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था, आयोजन हुआ था आपका दक्षिण कोरिया में। किस राज्य सरकार ने S M Krishna, N R Narayan Murthy और प्रकाश पादुकोण को पहले केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार देने की घोषणा की है? तो ये तीनों जो हैं आपके किस राज्य से संबंधित है, तो ये तीनों कर्नाटक राज्य से संबंधित हैं और इन्हें जो है कर्नाटक सरकार ने केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार देने की घोषणा की है, S M Krishna, N R Narayan Murthy और प्रकाश पादुकोण को। ओके, नेक्स्ट हमारा है यूनाइटेड किंगडम की सांसद के द्वारा, इन संसद के द्वारा जो है आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो आयुर्वेद रत्न पुरस्कार दिया गया है तनुजा नेसारी को, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम की जो है संसद के द्वारा ये आयुर्वेद रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया तनुजा नेसारी को। यूनाइटेड किंगडम में एनआरआई वर्ल्ड समिट 2022 में कला के क्षेत्र में योगदान देने के लिए शिरोमणि पुरस्कार किसे दिया गया? तो शिरोमणि पुरस्कार दिया गया आपका मिशेल पूनावाला को कला के क्षेत्र में योगदान देने के लिए, जबकि आयुर्वेद रत्न पुरस्कार किसे दिया गया यूनाइटेड किंगडम की संसद द्वारा? तनुजा नेसारी को। ओके, शिरोमणि पुरस्कार मिशेल पूनावाला। जापान देश ने किसको order of the rising sun award से सम्मानित किया है? तो जापान का ये अवार्ड होता है आर्जर, order of the rising sun award, और ये इस वर्ष दिया गया है नारायण कुमार को। ओके, किन चार गणितज्ञों को प्रतिष्ठित फील्ड्स मेडल 2022 पुरस्कार से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है? तो फील्ड्स मेडल जो है ये आपके गणित के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है ना। तो ये दिया गया है आपके ह्यूगो ड्यूमिनियल कोपिन, जून हुहू और आपका जेम्स, जेम्स मेनार्ड और मेरीना को, ठीक है ना। तो ये चार नाम हैं, इन चारों को फील्ड्स मेडल जो है गणित के क्षेत्र में दिया गया है। अभी हाल ही में एक पुरस्कार की घोषणा की गई, ठीक है ना, ये नया पुरस्कार दिया जाएगा, कौन सा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद मेमोरियल अवार्ड, तो ये यानी कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्मृति पुरस्कार, और ये किस क्षेत्र में दिया जाएगा? तो ये दिया जाएगा लोक प्रशासन के क्षेत्र में। कौन सा पुरस्कार? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्मृति पुरस्कार। ओके, अगला हमारा है जापान का सर्वोच्च सम्मान supreme order of the chrysanthemum किसे प्रदान किया गया है? तो ये आपका जापान का सर्वोच्च अवार्ड होता है। अभी हाल ही में शिंजो आबे की गोली मारकर वहाँ पे हत्या कर दी गई थी, ठीक है ना। और इसका जो है सर्वोच्च सम्मान किसे दिया गया? Supreme order of the chrysanthemum Japan का सर्वोच्च सम्मान शिंजो आबे को प्रदान किया गया। ओके, अब देखते हैं July 2022 में जो आपके महत्वपूर्ण खेल से जुड़े Current Affairs हैं उनको। तो सितंबर से अक्टूबर 2022 में होने वाले 36वें राष्ट्रीय खेल की मेज़बानी कौन सा राज्य करेगा? तो इसकी जो है घोषणा की गई कि 36वें राष्ट्रीय खेल की मेज़बानी कौन करेगा, तो वो करेगा आपका गुजरात राज्य। और कब से कब तक इसका आयोजन होगा? तो सितंबर अक्टूबर 2022 में इसका आयोजन किया जाएगा, ठीक है। अगला हमारा है विंबलडन 2022 टेनिस टूर्नामेंट, और इसमें पुरुष एकल का खिताब किसने जीत लिया? तो पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है नोवाक जोकोविक ने, जो कि किस देश के खिलाड़ी हैं? सर्बिया के। और इन्होंने किसे हराया है? तो इन्होंने हराया है निक किर्गियोस को, ठीक है ना। और महिला एकल का खिताब किसने जीत लिया? तो महिला एकल का खिताब जीत लिया है एना रिबाकिना ने, जो कि किस देश की खिलाड़ी हैं? कजाकिस्तान की। और इन्होंने किसे हराया है? तो उपविजेता रही आपकी आंस जाबेउर, जो कि कहाँ की हैं? ट्यूनीसिया की। तो विंबलडन आपका 2022 टेनिस टूर्नामेंट इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट होता है, इसको भी आप याद रखेंगे।
हाल ही में स्वीडन में आयोजित हो रहे डायमंड लीग खेलों में नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर दूर भाला फेंक करके रजत पदक जीता और एक राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया? ठीक है ना, तो राष्ट्रीय रिकॉर्ड इसके पहले जो है फिनलैंड में बनाया था, अब उसी रिकॉर्ड को तोड़ करके फिर एक नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बना दिया गया। स्वीडन में जो है डायमंड लीग खेलों में ये राष्ट्रीय रिकॉर्ड है और इसमें जो है 89.94 मीटर तक जो है भाला फेंका था किसने? नीरज चोपड़ा ने, और इसमें रजत पदक जीता था। स्वर्ण पदक किसने जीता? तो वो जीता था एंडरसन पीटर ने, ठीक है ना। फिनलैंड में आयोजित विश्व मास्टर्स एथलेटिक्स चैंपियनशिप में चौरानवे वर्ष की भवानी देवी डागर ने 100 मीटर स्प्रिंट में कौन सा पदक जीता है? तो ये 94 ईयर की हैं और इनका नाम भी आप जरूर याद रखिएगा, भवानी देवी डागर, ठीक है। विश्व मास्टर्स एथलेटिक चैंपियनशिप कहाँ पे आयोजित हो रही थी? फिनलैंड में, और इसमें 100 मीटर की जो दौड़ होती है उसमें जो है स्वर्ण पदक जीत लिया है किसने? भवानी देवी डागर ने। इसके अलावा इन्होंने दो कांस्य पदक भी जीते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा है मलेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022। तो मलेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट, तो मलेशिया ओपन क्या है? ये एक बैडमिंटन टूर्नामेंट है और इसमें पुरुष एकल का खिताब जीत लिया विक्टर एक्सेल्सन ने, जो कि किस देश के हैं? तो ये डेनमार्क के खिलाड़ी हैं। महिला एकल का खिताब जीता है रोचनोक इटानोन ने, जो कि किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये आपकी थाईलैंड के खिलाड़ी हैं। तो Malaysia open badminton tournament Victor Axelsen और रोचनोक इटानोन ने जीत लिया। नूर सुल्तान कजाकिस्तान में आयोजित हो रही थी आपकी एलोर्डा बॉक्सिंग कप 2022 और इसमें किन भारतीय महिला मुक्केबाजों ने स्वर्ण पदक जीता? तो दो महिला मुक्केबाज हैं, अल्फिया पठान ने इक्यासी किलोग्राम वर्ग में और गीतिका ने 48 किलोग्राम वर्ग में क्या जीत लिया? स्वर्ण पदक जीत लिया है। एलोर्डा बॉक्सिंग कप 2022 कहाँ आयोजित हो रही थी? नूर सुल्तान कजाकिस्तान में। ओके, अल्फिया पठान और गीतिका। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के लिए भारतीय महिला क्रिकेट टीम का कप्तान किसे बनाया गया? तो जो है पहली बार जो है कॉमनवेल्थ गेम्स में क्रिकेट को शामिल किया गया और क्रिकेट के किस फॉर्मेट को? क्रिकेट, क्रिकेट के महिला T twenty format, T twenty women's format को शामिल किया गया है कॉमनवेल्थ गेम्स में, ठीक है। और इसमें जो है भारतीय टीम की घोषणा की गई और ये आपकी हरमनप्रीत कौर को जो है इसका कप्तान बनाया गया है। अगला हमारा है मनामा बहरीन में आयोजित एशियाई अंडर ट्वेंटी कुश्ती चैंपियनशिप में भा-, भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो मनामा बहरीन में आयोजित हो रही थी, एशिया की अंडर ट्वेंटी कुश्ती चैंपियनशिप थी और इसमें भारत ने कितने पदक जीत लिए? कुल 22 पदक जीत लिए। अगला हमारा है जुलाई 2022 में आपका भारत और विश्व में जो प्रथम बार चीज़ें हुई उनके बारे में, ठीक है। तो एनटीपीसी के द्वारा कहाँ पर 100 मेगावाट क्षमता की भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना प्रारंभ हुई है? तो ये भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना है जिसकी क्षमता है आपकी 100 मेगावाट और किसने इसको स्टार्ट किया है? तो एनटीपीसी के द्वारा इसका प्रारंभ किया गया। कहाँ पे? रामागुंडम तेलंगाना में, ठीक है। भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना एनटीपीसी के द्वारा, क्षमता कितनी है? 100 मेगावाट।
देश के सबसे कम उम्र के विधानसभा अध्यक्ष या स्पीकर कौन बन बन गए हैं? तो सबसे कम उम्र के जो विधानसभा अध्यक्ष बन गए हैं उनका नाम है राहुल नार्वेकर। और जो अभी हाल ही में जो नई आपकी विधानसभा गठित हुई है महाराष्ट्र में, जिसके मुख्यमंत्री कौन बने हैं? एकनाथ शिंदे, ठीक है। उसमें जो है विधानसभा के सबसे कम उम्र के स्पीकर बने हैं आपके राहुल नार्वेकर। अगला हमारा है भारत का पहला एलिवेटेड शहरी एक्सप्रेसवे कौन सा बनाया जाएगा? ठीक है, अभी बना नहीं है, अभी बनाया जाएगा ये। तो ये बनाया जाएगा आपका द्वारका एक्सप्रेसवे, जो कि भारत का पहला एलिवेटेड शहरी एक्सप्रेसवे होगा। हरियाणा से दिल्ली को कनेक्ट करेगा और इसकी लंबाई कितनी होगी? तो इसकी लंबाई होगी उनतीस किलोमीटर द्वारका एक्सप्रेसवे। सर्वाधिक तेरह एक्सप्रेसवे बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो तेरह एक्सप्रेसवे बनाने वाला भारत का जो पहला राज्य बन गया है वो बन गया है आपका उत्तर प्रदेश। और अभी हाल ही में जो है बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का यहाँ पे क्या किया गया, उद्घाटन किया गया है सोलह जुलाई को। ओके, प्री प्राइमरी लेवल पर कौन सा राज्य नई शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया? तो प्री प्राइमरी लेवल पे कौन लागू कर रहा है? तो ये लागू कर रहा है आपका उत्तराखंड, ठीक है ना। और आपका अगर आप पूछा जाए कि नई शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला पहला राज्य, तो वो आपका कौन था? तो वो आपका कर्नाटक था, ठीक है। तो कर्नाटक आपका पहला राज्य था। प्री प्राइमरी लेवल पे कौन है? तो ये आपका उत्तराखंड है। हाल ही में कौन चारों ग्रैंड ग्रैंड स्लैम में 80 मैच जीतने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी बन गए? तो चार ग्रैंड स्लैम कौन होता है? तो एक तो होता है आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन, ठीक है। ऑस्ट्रेलियन के बाद आपका होता है फ्रेंच ओपन, फ्रेंच के बाद होता है आपका कौन सा? विम्बलडन, उसके बाद होता है आपका यूएस ओपन। तो आपका ये तीन हो चुका है, ऑस्ट्रेलियन, फ्रेंच और विम्बलडन हो चुका है। विम्बलडन में भी आपको बताया गया नोवाक जोकोविच ने पुरुष एकल का खिताब जीता, ठीक है। और जो है अगला फ्रेंच में किसने जीता था और ऑस्ट्रेलियन में किसने जीता था? तो इसमें इन दोनों में जीता था राफेल नडाल ने, ठीक है ना। यूएस ओपन अभी नहीं हुआ है। अगला हमारा है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की पूर्व मुख्य अर्थशास्त्रियों की दीवार पर प्रदर्शित होने वाली पहली महिला कौन बन गई हैं? तो जो आपके अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में अर्थशास्त्री होते हैं, मुख्य अर्थशास्त्री, ठीक है, उनकी एक दीवार पे फोटो लगी होती है, ठीक है। तो इसमें जो है अभी हाल ही में आपको पता होगा कि गीता गोपीनाथ जो है क्या थी, मुख्य अर्थशास्त्री थी, जिन्होंने इस्तीफा दे दिया जनवरी में, ठीक। तो इनकी भी अब फोटो कहाँ पे लग लग गई है? तो मुख्य अर्थशास्त्रियों की दीवार पर इनकी भी फोटो लगी है। तो ये आपकी पहली महिला हैं जिनकी फ़ोटो जो है आईएमएफ के पूर्व मुख्य अर्थशास्त्रियों की दीवार पर लगाई गई है। भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल हवाई अड्डा कौन सा होगा? तो पहला जो कार्बन न्यूट्रल हवाई अड्डा पूरी तरह से बनेगा वो है आपका लेह हवाई अड्डा, जो कि कहाँ पे है? तो ये आपके लद्दाख में है लेह हवाई अड्डा। अब देखते हैं जुलाई 2022 की जो महत्वपूर्ण आपकी योजनाएँ या पोर्टल हैं या फिर कुछ नए जो आपके उद्घाटन किए गए हैं उनके बारे में। तो किस राज्य सरकार ने काशी यात्रा योजना प्रारंभ की? तो काशी यात्रा योजना प्रारंभ की गई है कर्नाटक सरकार के द्वारा और इस योजना में चुने गए कुल तीस हज़ार तीर्थयात्रियों को पाँच पाँच हज़ार रुपये का योगदान दिया जाएगा। ठीक है, काशी यात्रा करने के लिए पाँच पाँच हज़ार रुपये का योगदान दिया जाएगा। तीस हज़ार तीर्थयात्री चुने जाएंगे। कर्नाटक सरकार ने प्रारंभ की है काशी यात्रा योजना।
नेक्स्ट हमारा है किस राज्य ने राज्य की महिलाओं के लिए बस टिकट में 50 प्रतिशत छूट प्रदान करने के लिए नारी को नमन योजना शुरू की? तो नारी को नमन योजना प्रारंभ की गई है हिमाचल प्रदेश के द्वारा और इसमें जो राज्य की महिलाएँ हैं उनके लिए बस की टिकट में 50 प्रतिशत की छूट दी जाएगी। हाल ही में किस राज्य के द्वारा अर्न विद लर्न जो है ये योजना प्रारंभ की गई? तो अर्न विद लर्न योजना प्रारंभ की गई है त्रिपुरा राज्य के द्वारा, क्योंकि कोविड की वजह से कई बच्चों ने अपनी शिक्षा छोड़ दी थी, ठीक है, और वो पैसे कमाने के चक्कर में उन्होंने छोड़ दिया था, इसलिए जो है त्रिपुरा सरकार ने अर्न विद लर्न जो है ये योजना प्रारंभ की है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में पचहत्तर समुद्री तट को स्वच्छ करने के लिए कितने दिनों तक स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर अभियान को आयोजित किया जाएगा? तो ये आज़ादी का पचहत्तरवां वर्ष है, आपको पता है, इसीलिए आपका आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है पचहत्तरवें वर्ष के उपलक्ष्य में। और आपका पचहत्तर समुद्री तट को स्वच्छ करने के लिए आपका एक अभियान चलाया गया जिसका नाम है स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर, और ये अभियान भी आपका पचहत्तर दिनों के लिए ही चलाया गया है। पचहत्तर दिनों के लिए पचहत्तर समुद्री तट को साफ करने का अभियान है आपका स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर अभियान। नेक्स्ट हमारा है लोगों में देशभक्ति की भावना को जागृत करने के लिए आज़ादी के पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर संस्कृति मंत्रालय द्वारा कौन सा अभियान प्रारंभ किया गया? तो संस्कृति मंत्रालय ने प्रारंभ किया है हर घर तिरंगा अभियान, ठीक है ना, लोगों में देशभक्ति की भावना को जागृत करने के लिए, और ये स्टार्ट किया गया है आज़ादी के पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में, जिसको हम लोग किस रूप में मना रहे हैं? तो आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में इसको मनाया जा रहा है। नेक्स्ट हमारा है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई ने परिणाम संबंधी गतिविधियों को सुव्यवस्थित करने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? तो सीबीएसई ने लॉन्च किया है परीक्षा संगम पोर्टल, और ये जो है आपका एग्जाम से रिलेटेड आपका पोर्टल होगा, जिसमें एग्जाम से रिलेटेड हर एक चीज़ जो है उपलब्ध होगी, ठीक है ना। अगला हमारा है खादी और ग्रामोद्योग आयोग के द्वारा खादी के डिज़ाइन को सिलेक्ट करने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया? तो अभी जो है खादी और ग्रामोद्योग आयोग के द्वारा जो है खादी के लिए अब खादी की डिज़ाइंस को सिलेक्ट करने के लिए नॉलेज पोर्टल लॉन्च किया गया। तो नॉलेज पोर्टल का संबंध किससे है? तो खादी और ग्रामोद्योग आयोग से है, याद रखिएगा, के वी आई सी, ठीक है ना। अगला हमारा है दुनिया के सबसे बड़े innovation campus T hub two point O का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो ये आपका पहले इसका उद्घाटन किया गया था कहाँ पे? हैदराबाद में ही इसका उद्घाटन किया गया था। अब इसके दूसरे वर्जन का उद्घाटन भी कहाँ पे किया गया? इनोवेशन कैंपस टी हब का उद्घाटन, तो ये भी आपके रायदुर्ग हैदराबाद में इसका भी उद्घाटन किया गया है। हाल ही में कहाँ पर पाँचवें वैश्विक फिल्म पर्यटन सम्मेलन यानी कि ग्लोबल फिल्म टूरिज्म कन्वेंशन का उद्घाटन किया गया? तो ये किया गया है आपके मुंबई में, ठीक है ना। तो वैश्विक फिल्म पर्यटन सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो ये किया गया मुंबई में।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में स्थित देवघर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया? तो देवघर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये आपके कहाँ पे है? तो ये आपके झारखंड में इसका उद्घाटन किया गया। तो देवघर कहाँ पे है? तो ये आपके झारखंड राज्य में स्थित है। मानव रहित विमान यानी कि अनमैंड एरियल व्हीकल, जिसको आप ड्रोन भी बोल सकते हो, ठीक है, तो इसके निर्माण के लिए केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किस संस्थान में प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र और इसका नाम क्या रखा गया है? तिहान, ठीक है। तो प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र तिहान का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? यूएई के निर्माण के लिए यानी कि मानव रहित विमान के लिए, तो ये किया गया आईआईटी हैदराबाद में, ठीक है ना। तो ये हमारे जो है महत्वपूर्ण योजनाएँ, पोर्टल और जो है कुछ उद्घाटन थे। अब देखते हैं July 2022 के अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को। तो इसरो के द्वारा P S L V C fifty three rocket के द्वारा, तो याद रखना P S L V C fifty three rocket से भेजा गया। किस देश के तीन सैटेलाइट जो है भेजे गए हैं? तो इन सैटेलाइट का नाम क्या है? तो डी एस ई ओ, न्यूसार और स्कूप वन, ठीक है ना। तो ये सैटेलाइट के नाम हैं, ये तीन सैटेलाइट्स हैं और ये सिंगापुर की सैटेलाइट्स हैं जिनको जो है किसने भेजा है? तो P S L V C fifty three rocket से इसरो के द्वारा भेजा गया है। नशीले पदार्थों पर रोक लगाने से संबंधित ऑपरेशन नार्कोस किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो ऑपरेशन नार्कोस जो है ये नशीले पदार्थों पर रोक लगाने से संबंधित था और इसको जो है रेलवे सुरक्षा बल यानी कि आरपीएफ के द्वारा प्रारंभ किया गया। अगला हमारा है नाइट फ्रैंक के द्वारा जारी एशिया प्रशांत स्थिरता सूचकांक 2021 में कौन सा भारतीय शहर शीर्ष पे है? तो ये आपका एशिया प्रशांत स्थिरता सूचकांक है और इसमें बेंगलुरु जो है आपके एशिया में जो है चौदहवें नंबर पे था, लेकिन भारत का जो है ये शीर्ष शहर था। पूरे एशिया में पहले नंबर पे कौन था? तो वो था आपका सिंगापुर। ओके, विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की जाती है जो कि है आपका वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक यानी कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, और इसमें भारत कौन से स्थान पर रखा गया? तो भारत इसमें 135वें स्थान पर रखा गया, जबकि जो है वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक में कौन जो है आपका पहले नंबर पे था? तो ये था आपका आइसलैंड, ठीक है। भारत का स्थान क्या है? 135, ठीक। हाल ही में जारी राज्यों की स्टार्टअप रैंकिंग 2021 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों की श्रेणी में कौन शामिल है? तो ये आपके राज्यों की स्टार्टअप रैंकिंग है और इनमें जो सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्य हैं वो हैं आपके गुजरात और कर्नाटक। तो राज्यों की स्टार्टअप रैंकिंग में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन गुजरात और कर्नाटक राज्य किए, ठीक है। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा जारी ease of doing business report की रैंकिंग में कौन सा राज्य टॉप अचीवर्स में पहले स्थान पर रहा? तो टॉप अचीवर्स में जो है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में पहले नंबर पर रहा आपका आंध्र प्रदेश राज्य, ठीक है ना। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय इसे जारी करता है ease of doing business report.
नेक्स्ट हमारा है टाइम मैगजीन ने वर्ष 2022 में विश्व के सबसे सर्वश्रेष्ठ स्थानों की सूची में किन दो भारतीय स्थानों को शामिल किया है? तो याद रखना कि ये किस मैगजीन है, तो टाइम्स मैगजीन है, ठीक है ना, टाइम मैगजीन। और ये जो है वर्ष 2022 में विश्व के सर्वश्रेष्ठ स्थानों की सूची में इन्होंने शामिल किया है अहमदाबाद और केरल को। और केरल को इन्होंने इको टूरिज्म स्टेट के रूप में जो है क्या किया है, घोषित किया है, ठीक है। तो इको टूरिज्म स्टेट जो है किसे घोषित किया गया है टाइम मैगजीन ने, तो ये केरल को घोषित किया है। और विश्व के सर्वश्रेष्ठ स्थानों की सूची में अहमदाबाद और केरल को शामिल किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 125वीं जयंती पर 30 फीट ऊंची कांस्य मूर्ति का अनावरण किया है? तो 30 फीट ऊंची आपकी कांस्य की जो कांस्य की प्रतिमा है और इसका अनावरण किया गया आपका भीमावरम आंध्र प्रदेश में। किसकी ये प्रतिमा है? तो ये है अल्लूरी सीताराम राजू की। और इनकी जो है कौन सी जयंती थी? तो 125वीं जयंती थी। अभी हाल ही में आर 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 मूवी बनी थी, ठीक है ना, उसमें भी जो है इनको दिखाया गया था, मतलब इनका जो है करेक्टर दिखाया गया था। ओके, तो भीमावरम आंध्र प्रदेश में इनकी जो है प्रतिमा का उद्घाटन किया गया, 30 फीट ऊंची है। इसके अलावा एक है इतिहास से संबंधित पॉइंट याद रखिएगा कि अल्लूरी सीताराम राजू ने अंग्रेजों के खिलाफ 1922 में विद्रोह किया था। कौन सा विद्रोह? तो रंपा विद्रोह। तो रंपा विद्रोह किसने किया था? तो ये अल्लूरी सीताराम राजू ने किया था अंग्रेजों के खिलाफ 1922 में। किसके द्वारा संसद भवन की छत पर कांसे की पंचानवे सौ किलोग्राम की साढ़े छः मीटर ऊंची प्रतिमा राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह अशोक स्तंभ का अनावरण किया गया? तो ये जो है आपका जो नया संसद भवन बन रहा है उसकी छत पर जो है इसे बनाया गया है। और इसमें क्या-क्या चीज़ें याद करने के लिए हैं? तो कांसे की प्रतिमा है और इसका वजन कितना है? तो पंचानवे सौ किलोग्राम है। और ऊंचाई कितनी है? तो साढ़े छः मीटर है। और किसका जो है चिन्ह है यहाँ पे? तो अशोक स्तंभ का चिन्ह है जो कि आपका राष्ट्रीय प्रतीक है। और इसका उद्घाटन जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन 2022 का आयोजन यहाँ पे किया गया? तो ये किया गया आपके लिस्बन पुर्तगाल में संयुक्त राष्ट्र महासागर सम्मेलन का आयोजन। 7 जुलाई 2022 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहाँ पर स्वामी रामानुजाचार्य की प्रतिमा स्टैचू ऑफ पीस का अनावरण किया? तो ये अनावरण किया गया आपके स्वामी रामानुजाचार्य की प्रतिमा है श्रीनगर जम्मू कश्मीर में, ठीक है ना। तो ये इनका आ, क्या नाम रखा गया है? तो स्टैचू ऑफ पीस रखा गया है स्वामी रामानुजाचार्य की प्रतिमा, ठीक है ना। अभी संत रामानुजाचार्य राम रामानुजाचार्य की प्रतिमा का उद्घाटन हैदराबाद में किया गया था और वो आपका 216 फीट ऊंची थी, ठीक है ना। उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था स्टैचू ऑफ इक्वलिटी। ये आपका स्वामी रामानुजाचार्य की प्रतिमा है, कहाँ पे? श्रीनगर जम्मू कश्मीर में। किसने उद्घाटन किया? तो अमित शाह ने किया है। ओके, अगला हमारा है, किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने आर्यभट्ट वन नामक एनालॉग चिपसेट का एक प्रोटोटाइप विकसित किया है? तो आर्यभट्ट वन नामक एक एनालॉग चिपसेट का प्रोटोटाइप विकसित किया गया किसके द्वारा? तो आईआईएससी बेंगलुरु के द्वारा विकसित किया गया है। ठीक, सर्वाइकल कैंसर का कारक quadrivalent human papilloma virus vaccine, तो ह्यूमन पेपिलोमा वायरस वैक्सीन किसके द्वारा विकसित किया गया? तो ये विकसित किया गया सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जो कि कहाँ पे स्थित है? पुणे में, और इसने ही कोविशील्ड का भी निर्माण किया था। तो ये हमारे एक से पंद्रह तक के महत्वपूर्ण Current Affairs और के revision थे। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे लगे होंगे, तो आप अपने दोस्तों तक शेयर करेंगे जो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक है ना। तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, और अगर आप अभी तक देख रहे हैं तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।